हेलो, नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। मेरा नाम है Sanjeev, founder of Be Banker English, और आप देख रहे हैं Sanjeev Kijani को। दोस्तों, आज के क्लास में हम लोग पढ़ेंगे direct indirect speech. पढ़ेंगे कुछ इस अंदाज में, ट्रिक के माध्यम से कि आसानी से चुटकियों में आप किसी भी direct speech के क्वेश्चन को आसानी से indirect में कन्वर्ट कर पाओगे। तो चलो शुरू करते हैं और समझते हैं पहले direct indirect speech है क्या। Direct indirect speech इसी को कहते हैं Direct narration या indirect narration. Direct narration या indirect narration, शॉर्ट में इसे narration भी हम लोग बुलाते हैं, है ना। तो चलो बप्पा का नाम लेकर के क्लास को आगे बढ़ाते हैं, है ना। समझो, direct speech और indirect speech आपको कुछ इस तरीके से दिखता है, है ना। जैसे direct speech का एक एग्जांपल लेते हैं। She said to me I am going to Pune. She said to me I am going to Pune. इसी को अगर indirect speech में कन्वर्ट किया तो she told me that she was going to Pune. She told me that she was going to Pune. यही स्ट्रक्चर आपको दिखता है, है ना। कुछ इसी तरीके से आपको क्वेश्चन पेपर में या बुक में ऐसा ही दिखता है, ठीक है। तो प्रश्न क्या है, समस्या क्या है, आपको मिलता है ये direct speech, कन्वर्ट करना है इसी को indirect speech में। तो आपका जो फोकस है, आपका जो ध्यान है, वो होना चाहिए किस पे, सिर्फ और सिर्फ direct speech के सेंटेंस पे। Indirect speech के सेंटेंस पे आपका ध्यान नहीं होना चाहिए, है ना। तो टारगेट किसको करना है हम लोगों को, इस वाले सेंटेंस को, इस तरह के फॉर्मेट को हम लोग को टारगेट करना है। तो चलो समझते हैं direct speech को। Direct speech ये देखो, she said to me I am going to Pune. उसने मुझसे कहा कि मैं पुणे जा रही हूं। She said to me I am going to Pune. वाक्य का हिंदी यही होता है, ठीक है। अब ये देखो, ये जो इन्वर्टेड कॉमा यहां पे लगा हुआ है, है ना, इन्वर्टेड कॉमा के अंदर वाला जो हिस्सा है इसको कहते हैं reported speech. क्या कहते हैं? Reported speech. और इन्वर्टेड कॉमा के बाहर जो है इसको कहते हैं हम लोग इन्वर्टेड कॉमा। ये जैसे लगा हुआ है ना, इसको हम लोग कहते हैं इन्वर्टेड कॉमा। तो इन्वर्टेड कॉमा के बाहर जो है इसको कहते हैं रिपोर्टिंग स्पीच। इसको कहते हैं रिपोर्टिंग स्पीच। आईएनजी, रिपोर्ट लिख करके सिर्फ आईएनजी, रिपोर्ट लिख करके सिर्फ ईडी, है ना। रिपोर्टिंग, रिपोर्टेड, ये बना कैसे? रिपोर्टिंग और रिपोर्टेड देखो बना है रिपोर्टर सबसे। न्यूज रिपोर्टर होता है ना, जो न्यूज सुनाता है हम लोगों को, है ना, उसी से बना है। न्यूज रिपोर्टर मतलब न्यूज सुनाना। शी सेड टू मी, उसने मुझसे कहा मैं पुणे जा रही हूं। ये जो सी है, सी एक लड़की है, है ना, सी लड़की के लिए इस्तेमाल होता है। ये किसी को बता रही है, ये किसी थर्ड इंसान को बता रही है। She said to me I am going to Pune, news बता रही है, है ना। तो इसी से रिपोर्टर आया और रिपोर्टर से बना रिपोर्टिंग। बंदी रिपोर्ट कर रही है, शी सेड टू मी, क्या रिपोर्ट कर रही है, ये रिपोर्टेड कर दिया, I am going to Pune. आ रही है बात समझ में, रिपोर्टिंग और रिपोर्टेड, ठीक है। अब ये रिपोर्टिंग हो गया, तो इसके अंदर में जो वर्ब है ये रिपोर्टिंग वर्ब हो गया, ये ऑब्जेक्ट हो गया, रिपोर्टिंग ऑब्जेक्ट हो गया, है ना। आ रही है बात समझ? इसके अंदर जो वर्ब है ये रिपोर्टिंग सब्जेक्ट हो गया, शी सब्जेक्ट हो गया, है ना। तो इसके अंदर में जो भी होगा वो रिपोर्टिंग हो गया, इसके अंदर में जो भी होगा वो रिपोर्टेड हो जाएगा। आ रही है बात समझ? दो ही टर्म है direct speech में, direct speech में ये जो सेंटेंस है इसमें दो ही टर्म है, reported speech, रिपोर्टिंग स्पीच। आ रही है समझ में? क्लियर है? तो इन्वर्टेड कॉमा के बाहर रिपोर्टिंग, इन्वर्टेड कॉमा के भीतर अंदर reported speech. क्लियर है? देखो direct speech को indirect speech में कन्वर्ट करने के लिए आपको छह टेबल याद रखना होगा, छह, सिक्स टेबल, ठीक है, छह चार्ट याद रखना पड़ेगा। और छह वो चार्ट जो है मैं आपको बताऊंगा आसान ट्रिक से, जो आपको याद भी हो जाएगा। छह टेबल में से कम से कम जो मैं पहला चार टेबल आपको बताऊंगा वो तो बाय हार्ट होना चाहिए, और वो बाय हार्ट मैं आज ही अभी क्लास में आपको करा दूंगा, वो अलग से आपको रटना नहीं पड़ेगा। तो देखो पहला टेबल क्या है, पहला टेबल है ये पर्सन और सन। इसका नाम क्या है? वन टू थ्री सन या सन वन टू थ्री। इस टेबल का नाम क्या है? सन वन टू थ्री। पहले टेबल को समझो, फिर मैं आपको याद करने की ट्रिक बताऊंगा। फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार, फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार, सेकेंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार, सेकेंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार, third person no change, third person no change. ठीक है, आगे बात समझ में। अब देखो ये जो एस है इसका पहला लेटर एस ले लिया, इसका पहला लेटर ओ, इसका पहला लेटर एन, तो एस ओ एन बन गया। फर्स्ट यानी कि वन, सेकंड यानी कि टू, थर्ड यानी कि तीन। Son one two three, first person subject के अनुसार, सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार, थर्ड पर्सन नो चेंज। ठीक है, अब ये फर्स्ट पर्सन सेकंड पर्सन तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये इतना आता है। फर्स्ट पर्सन ही कि I we, second person you, third person he she और नेम वगैरह, है ना, यही होता है। क्लियर है? आगे समझ में थोड़ा सा ध्यान दिला दिया तो पहला टेबल आपको याद हो गया। चलो दूसरा टेबल देखो। दूसरा टेबल है tense का टेबल, छोटा सा एक tense का टेबल है जिसमें से छह नियम आपको याद रखने हैं, है ना। इसमें छह चीज, ये अलग, ये देख करके डरो मत, बहुत आसान है, बहुत आसान, चुटकी में भी याद हो जाएगा। ये देखो, पहले देखो फिर समझो और याद कर लो। सिंपल प्रेजेंट सिंपल पास्ट में चेंज हो जाएगा, सिंपल प्रेजेंट सिंपल पास्ट में चेंज हो जाएगा, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस पास्ट कॉन्टिन्यूअस में चेंज होगा, प्रेजेंट परफेक्ट पास्ट परफेक्ट में चेंज होगा, प्रेजेंट परफेक्ट पास्ट परफेक्ट में, present perfect continuous past perfect continuous में। ठीक है, चार बताया। ये देखो बहुत इजी है, सिंपल प्रेजेंट था, सिंपल पास्ट हो गया, प्रेजेंट को सिर्फ पास्ट में बदल देना है। प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस था, पास्ट कॉन्टिन्यूअस हो गया। Present perfect continuous, present perfect, past perfect, present perfect continuous, past perfect continuous, मतलब प्रेजेंट के चीज को पास्ट में बदल दिया। तो ये तो याद, ये चार याद हो गया। अब देखो दो याद करना है, सिंपल पास्ट पास्ट परफेक्ट में चेंज होगा, past continuous past perfect continuous में चेंज होगा, ठीक है। अब देखो इसको याद करने का तरीका, दोनों में परफेक्ट जाएगा, ये देखो इसमें भी परफेक्ट है, इसमें भी परफेक्ट है, है ना। तो सिंपल पास्ट है तो पास्ट तो रहेगा ही, सिर्फ एक परफेक्ट जोड़ दो, पास्ट परफेक्ट हो गया। अब ये देखो पास्ट कॉन्टिन्यूअस है तो पास्ट कॉन्टिन्यूअस तो रहेगा ही, सिर्फ इसमें परफेक्ट जोड़ दो, जुड़ गया, बस हो गया चेंज। तो ये टेबल याद हो गया, ठीक है। अब देखो ये टेबल आपके सामने अगर है, इसका मतलब है कि आपको टेंसेस का ज्ञान होना चाहिए। अगर direct indirect speech अगर आप बना रहे हो तो टेंसेस आना चाहिए। टेंस अगर नहीं आता है बिल्कुल भी तो आपसे रिक्वेस्ट होगी आप टेंस को जाके देखो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, मैंने ही पढ़ाया है आपको, ठीक है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, उससे जाकर देख लो, प्ले लिस्ट में वीडियो पड़ी है उससे जाकर देख लो, कमेंट बॉक्स में भी वीडियो है उससे जाकर देख लो, ठीक है। तो टेंसेस पहले देख लो, अगर जीरो है टेंसेस, ठीक है, थोड़ा बहुत टेंसेस आता है फिर आप समझ पाओगे। आ रही है बात समझ में? ये टेबल याद हो गया। दूसरा टेबल, तीसरा टेबल देखो, बहुत आसान है, ये भी पढ़ा हुआ है, सब सब जानते हो, सब पहले आप देख चुके हो, बस आपको एक बार ध्यान में रखना है। ये देखो, subject object possessive, subject object possessive, I me we us you you he, या कोई भी मेल रहेगा तो हिम, सी, या कोई भी फीमेल या कोई लड़की का नाम रहेगा तो हर में कन्वर्ट होगा। ये सब कन्वर्जन है, कन्वर्ट हो जाएगा, है ना। दे देम, और अगर आई है तो उसी पॉजेसिव केस में जाएगा तो आई का माई बनता है, वी का आवर बनता है, यू का योर बनता है, ही या कोई भी नाम है तो हिज बनता है, सी या कोई भी फीमेल नाम है तो हर बनता है, दे है तो देयर बनता है, ठीक है। इस चार्ट में कोई जान है ही नहीं, ये तो याद ही है, बचपन से पढ़ता हुआ आया हूं, है ना, ये तो आप लोग को याद ही होगा और इसमें कुछ है ही नहीं कि इसको रटना पड़े या कोई आपको ट्रिक बताना पड़े। क्लियर है क्या? अब ये देखो चौथा टेबल, छोटा सा टेबल है, से टू टेल, सेज टू, ये देखो ऐसा आ गया तो टेल्स हो गया, याद, सेड टू टोल्ड, ठीक है, will say to will tell, easy, कुछ टेंशन नहीं है। ये चार टेबल आपको बाय हार्ट होना चाहिए, बिल्कुल बाय हार्ट। आ रही है बात समझ में? यहां पे देखो स्टार में आस्क लिखा हुआ है, जब इंट्रोगेटिव सेंटेंस आएगा तो उसमें काम आएगा ये, बट उस पर अभी हम लोग को ध्यान नहीं देना, बेसिकली इस पर ध्यान देना है, ठीक है। और मैक्सिमम टाइम मैं आपको बता दूं यही आएगा आपको, said to, maximum time said to told में कन्वर्ट करना है, सेड टू टोल्ड में कन्वर्ट करना है, याद हो गया? मतलब इस चार में से भी आपको सिर्फ और सिर्फ इसी को याद रखना है, क्योंकि 90% क्वेश्चन में आपको सेड टू मिलेगा, ठीक है, याद हो गया। चलो ये चार टेबल देख लिया, पांचवा टेबल देखो। पांचवा टेबल जो है आपको ध्यान में रखना है, रटा हुआ नहीं भी होगा तो चलेगा, ध्यान में रखना है, क्योंकि ये हमेशा हर क्वेश्चन में आपको नहीं मिलेगा देखने को, बट याद होना जरूरी है, है ना। ये देखो दिस दैट में चेंज होगा, दिस दोज में, here there, hence thence, now then, thus so, today that day में कन्वर्ट हो जाएगा, टुडे दैट डे में, yesterday the previous day, tonight that night, this day that day, है ना, last week the previous week, month, tonight, ये सब आपको, ठीक है। ये देखो लास्ट वीक जो है ये किसमें चेंज हो रहा है, द प्रीवियस वीक, मतलब यहाँ पे देखो लास्ट वीक है तो, तो द प्रीवियस वीक हो जाएगा, लास्ट मंथ है तो द प्रीवियस मंथ हो जाएगा, लास्ट नाइट है तो प्रीवियस नाइट हो जाएगा, लास्ट डे है द प्रीवियस डे हो जाएगा, है ना। जो भी रहे, लास्ट ईयर रहेगा द प्रीवियस ईयर हो जाएगा। आ रही है बात समझ में? मतलब लास्ट को प्रीवियस में कन्वर्ट करना है, लास्ट को प्रीवियस में कन्वर्ट करना है, मतलब यहाँ पे मंथ रहे, डे रहे, नाइट रहे, कोई दिक्कत नहीं है। आ रही है समझ में ये चार्ट? अच्छा, ये सब चार्ट के लिए आप टेंशन मत लो, ये सभी चार्ट जो है आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा और टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, है ना। Sanjeev Kijani के नाम से हमारा टेलीग्राम चैनल है मेरा, वहां पे मैं आपका इसका पूरा पीडीएफ मैंने डाल दिया है, आप आसानी से जाकर के उसको वहां से डाउनलोड कर लेना, ठीक है, अपने मोबाइल में रख लेना। इसलिए चार्ट को लेकर के टेंशन मत लेना, स्क्रीनशॉट लेने का टेंशन मत लो, ठीक है, स्क्रीनशॉट लेने का टेंशन मत लो, पढ़, पढ़ लो, समझ लो और जाकर के पीडीएफ जो है डाउनलोड कर लो हमारे टेलीग्राम चैनल से। क्लियर है क्या? ये चार्ट समझ में आ गया? एक लास्ट चार्ट और देखो, छठा चार्ट, मतलब छह चार्ट मैं आपको बता रहा हूं, जिसमें चार चार्ट आपको बाय हार्ट होना चाहिए और ये सब चार्ट आपको ध्यान में होना चाहिए। कुछ है नहीं, ये देखो सेल, शुड, विल, वुड में चेंज होगा, सब चेंजेस है, है ना। Shall be, should be, will be, would be, shall have, should have, will have, would have, shall have been, should have been, will have been, would have been. ठीक है, देख लो ध्यान से देखो, ठीक है, कोई इसमें टेंशन नहीं है। सिर्फ इसमें क्या हो रहा है देखो, सब अपना ये कन्वर्ट हो रहा है, सेल शुड में कन्वर्ट हो रहा है, मतलब बेसिकली क्या हो रहा है, डी लग जा रहा है सब में। बेसिकली क्या हो रहा है, मतलब डी वाला फॉर्मेट में चेंज हो रहा है, सेल शुड, विल, वुड, है ना, शैल बी, शुड बी। आ रही है बात समझ में? क्लियर है? चलो अब देखो इसका ट्रिक। ट्रिक जो है कुछ करना ही नहीं है, डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में आपको बदलने के लिए बस तीन ही चीज बदलना है और तीन ही चीज ध्यान में रखना है, तीन काम करना है। पर्सन बदलो, टेंस बदलो, दैट जोड़ो। पर्सन बदलो, टेंस बदलो, दैट जोड़ो। ठीक है, तो डायरेक्ट से indirect speech में आपको कुछ काम ही नहीं है। पर्सन बदलो, टेंस बदलो, दैट जोड़ो। पर्सन बदलो, टेंस बदलो, दैट जोड़ो, बस। ठीक है, यही काम करना है। क्लियर है? चलो आते हैं हम लोग एग्जाम्पल में। सबसे पहले हर टेंसेस का एक एक एग्जाम्पल लेंगे और आपको हम समझाएंगे, है ना। ये देखो simple present tense, simple present tense का एक सेंटेंस ले रहे हैं। She said to me I never eat sweets. She said to me I never eat sweets. देखो सेड टू बताया था, सेड टू टोल्ड में कन्वर्ट होता है, इसको ध्यान में रखना है, सेड टू, ठीक। ये देखो फर्स्ट पर्सन है, ये क्या है, फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार बताया था, फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार। तो ये क्या आई क्या है, फर्स्ट पर्सन है, आई वी, ठीक है, इसको ध्यान में रखना है। और इस वाला जो सेंटेंस है, यानी ये जो reported speech है, ये वाला इन्वर्टेड कॉमा के अंदर, इसका हम लोग को tense बदलना है, इसका हम लोगों को tense बदलना है। तो tense बदलना है और ध्यान में रखना है कि tense बदलेगा नहीं बदलेगा, ठीक है। वो देखो I never eat sweets, eat लगा हुआ है we one, यानी कि ये सिंपल प्रेजेंट tense का वाक्य है। पहले ही बता दिया कि सिंपल प्रेजेंट tense का है, बट चेक तो करना पड़ेगा ना कि we one लगा हुआ है तो सिंपल प्रेजेंट का ही ये वाक्य है। तो करना क्या है भाई साहब, आपको पर्सन बदलना है, ये पर्सन है, tense बदलना है इस वाले वाक्य का, ये जो इधर वाला वाक्य इन्वर्टेड कॉमा के अंदर, इसका हम लोगों को tense बदलना है और दैट जोड़ना है, और दैट जोड़ना है वाक्य में आपको, ठीक है, आ रही है समझ में, दैट जोड़ना है और इसको ध्यान में रखना है, ये जो पार्ट है इसको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो चलो कन्वर्ट करते हैं। देखो सी she convert कर रहे हैं, कोई चेंज नहीं। सी सेड, सेड टू बताया था आपको, ये देखो सेड टू किसमें कन्वर्ट हो रहा है, टोल्ड में। देखो यही चार चार्ट है, आपको याद रखना है, एक दो तीन चार, ध्यान से देख लो, ठीक है। तो सेड टू टोल्ड में कन्वर्ट होने वाला है, ठीक है। तो सेड टू जो है इसको मैंने टोल्ड में कन्वर्ट कर दिया। ये मी है, इसमें कोई चेंज नहीं, इसका कोई नियम नहीं बताया, जिसके लिए कोई नियम नहीं, कोई बदलाव नहीं, नो नियम। अगर कोई बात नहीं हो रही है, कुछ कहीं पे लिखा हुआ नहीं है, तो नो चेंज, ठीक है। तो मी है, मी देखो, मी एग्जैक्टली मी लिख दिया। जैसे ही इधर वाला का काम हो जाए, देखो मी तक यहां पे काम हो गया, दैट जोड़ दो, दैट जोड़ दो, जैसे यहां तक का काम हो गया दैट जोड़ दो, क्लियर है। अब देखो इसको फर्स्ट पर्सन, ये क्या है, फर्स्ट पर्सन। तो फर्स्ट पर्सन के लिए नियम क्या था भाई साहब, फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार बदलेगा, फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार बदलेगा। तो फर्स्ट पर्सन ये देखो, ये फर्स्ट पर्सन जो है इसका सब्जेक्ट के अनुसार, रिपोर्टिंग वर्ब का, ये क्या है सी, ये देखो यहां वाला सी जो है उठ करके यहां आ गया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। नेवर, नेवर के लिए कोई नियम बताया तो नेवर एज it is आ गया, नेवर नेवर। अब ये देखो ईट है, ईट यानी कि we one, simple present का वाक्य। सिंपल प्रेजेंट के वाक्य को क्या बोला था कि कोई भी tense कैसे चेंज होगा, ये देखो सिंपल प्रेजेंट सिंपल पास्ट में चेंज होगा, सिंपल प्रेजेंट सिंपल पास्ट में चेंज होगा। तो आ जाओ, सिंपल प्रेजेंट था ईट, तो इसको सिंपल पास्ट में कन्वर्ट किया तो एट, we to लगाते हैं ना, वर्ब का दूसरा फॉर्म, I एट। यहां पे देखो स्वीट्स, इसके लिए कुछ नहीं, तो स्वीट्स का स्वीट्स आ गया। तो she told me that she never ate sweets, convert हो गया, कोई टेंशन नहीं। तो क्या किया हम लोगों ने, पर्सन बदला, tense बदला, पर्सन बदला, tense बदला, दैट जोड़ा। ये देखो पर्सन को बदला, ठीक है, tense को बदल दिया, ईट था एट हो गया, और दैट जोड़ दिया, और इसको ध्यान में रखा, सेट टू, ये जो वर्ब है, है ना, इसको रिपोर्टिंग वर्ब बोलते हैं। ये देखो, ये रिपोर्टिंग था, इधर रिपोर्टेड था, तो इसको भी ध्यान में रखना है। अब ये देखो, इसको ये क्या होता है, कभी चेंज होता है कभी चेंज नहीं होता है, क्योंकि उतना ये नहीं। और, और अगर मैं बोल दूं कि वर्ब को भी ध्यान में रखो, तो वर्ब तो इधर भी है, इसलिए इसको लेकर के कोई नियम नहीं है, इसको ध्यान में रखना है। बदलना दो ही चीज है मेनली, पर्सन और tense, पर्सन और tense, और दैट तो जोड़ देना है सब में, that universal है, सब में दैट आएगा। आ रही बात समझ में? तो she told me that she never ate sweets, clear है? आ रही बात समझ में? अभी हम लोग बहुत सारे एग्जाम्पल लेने वाले हैं तो समझ में आएगा, इसलिए घबराना नहीं है, ठीक है ना, बहुत सारा वाक्य लेंगे। चलो, तो यही चार्ट था जो आपको हमेशा ध्यान में रखना है, ये चार चार्ट माइंड में एकदम सेट होना चाहिए बिल्कुल। ये देखो, इसमें चार्ट में कुछ है नहीं, इस चार्ट में कुछ है नहीं। फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार, सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार, third person no change, simple present, simple past, present continuous, past continuous, present perfect, past perfect, present perfect continuous, past perfect continuous, simple past, past perfect, past continuous, past perfect continuous, ठीक है। I me, you you, you you रह गया, ही हिम हो गया, सी हर हो गया, दे देम हो गया, और उसी का पॉजिटिव माई बन जाता है, है ना, आई का माई, वी का आवर, ठीक है। ये देखो, आपको क्या बताया था, सेड टू, इसी से आपको ज्यादा मतलब रखना है, सेड टू टोल्ड बन जाएगा, सेड टू टोल्ड बन जाएगा। यही चार चार्ट आपको बाय हार्ट होना चाहिए, बाय हार्ट बिल्कुल, ठीक है। तो इसमें कुछ है भी नहीं, याद हो गया उम्मीद करता हूं मैं आपसे। चलो अगला एग्जांपल लेंगे प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस का। हर tense फॉर्मेट का, हर स्ट्रक्चर का एक एक सेंटेंस लेके मैं आपको समझाऊंगा। प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस का वाक्य देखो, तो क्या बताया मैंने आपको, पर्सन बदलो, tense बदलो, दैट जोड़ो। तो पर्सन देखो, आई है पर्सन, है ना, फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार, ये सब्जेक्ट है, है ना, इसका सब्जेक्ट देखेंगे, इसका पर्सन देखेंगे, इसका सब्जेक्ट देखेंगे, है ना। ये क्या है, रिपोर्टिंग, ये रिपोर्टेड। इसका पर्सन देखो और इसका जो सब्जेक्ट है उसको देखो, ठीक है। सेड टू, सेड टू किसमें कन्वर्ट होना है, टोल्ड में। सेड टू टोल्ड में टेंशन नहीं है ना। Raju said to Riya, I am watching TV, I am watching TV, present continuous का वाक्य है। प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस किसमें चेंज होता है, पास्ट कॉन्टिन्यूअस में। प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस पास्ट कॉन्टिन्यूअस में चेंज होता है। फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार चेंज होगा और सेड टू टोल्ड हो जाएगा। तो चलो बदल डालते हैं इसको। ये देखो राजू है, सेम टू सेम पहले लिख लो, Raju Raju, said to told बन जाएगा, कोई दिक्कत, सेड टू टोल्ड बन जाएगा, ठीक है। अब देखो रिया, तो लिख दिया Riya as it is, Raju told Riya, ठीक है। जैसे इधर का काम खत्म हो जाए तुरंत दैट जोड़ दो, तो Raju told Riya that, Raju told Riya that. क्या भाई, फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार, तो फर्स्ट पर्सन कौन है, आई, और यहां पे सब्जेक्ट कौन है, राजू। ये देखो तो राजू है, राजू के लिए क्या आ जाएगा? राजू क्या है? मेल है। राजू क्या है? मेल है, ठीक है। तो राजू मेल के लिए सब्जेक्ट के अनुसार चेंज होगा ये। तो यहाँ पे देखो ही आ गया, यहाँ पे क्या आ गया? ही। एम वॉचिंग है, है ना, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस को पास्ट कॉन्टिन्यूअस चेंज करना है तो वाज वॉचिंग हो जाएगा, एम वॉचिंग वॉज वॉचिंग में कन्वर्ट हो जाएगा और टीवी का टीवी रह गया। तो Raju told Riya that he was watching TV, ठीक है। ये देखो फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार, तो फर्स्ट पर्सन यहाँ पे देखो आई था, यहाँ पे कौन है? नाम है। नाम के लिए क्या आ जाएगा? ये चार्ट देखो, नाम, नाम यानी कि कोई भी नाम है तो वो मेल है, है ना, तो मेल के लिए क्या आ जाएगा? ही। मेल के लिए ही। अगर कोई लड़की का नाम होता तो शी लिख देता, लड़की का नाम होता तो शी लिख देता। आ रही बात समझ में? तो क्लियर है। ये देखो Raju told Riya that he was watching TV, confirm हो गया, क्लियर हो गया प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस। चलो नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, नेक्स्ट देखते हैं हम लोग प्रेजेंट परफेक्ट का एक एग्जांपल, प्रेजेंट परफेक्ट का। देखो Aditi said, Aditi said what? I have already cooked, मैंने खाना पका लिया है, आई हैव ऑलरेडी कुक्ड, ठीक है। तो पर्सन बदलो, टेंस बदलो, दैट लगाओ। पर्सन कौन है? आई, सब्जेक्ट के अनुसार चेंज होगा, ठीक है। टेंस देखो, हैव ऑलरेडी कुक्ड, हैव देख लिया, कुक्ड देख लिया, भी थ्री देख लिया, तो जाहिर सा बात है ये किसमें चेंज होगा? प्रेजेंट परफेक्ट पास्ट परफेक्ट में चेंज होगा, प्रेजेंट परफेक्ट पास्ट परफेक्ट में चेंज होगा, ठीक है। क्लियर है यहां तक? अब देखो यहां पे इसको ध्यान में रखना है, सेड, सेड के लिए कोई नियम बताया क्या आपको मैंने? सेड के लिए कोई नियम बताया क्या आपने? मैंने नहीं बताया। जब किसी चीज के लिए कोई सेड टू के लिए बताया था, सेड टू टोल्ड में कन्वर्ट होता है, सेड किसी में, सेड के लिए कोई नियम नहीं बताया। जब किसी के लिए कोई नियम नहीं तो वो नो चेंज, नो, अगर कुछ डिस्कस नहीं हुआ, नो डिस्कशन नो चेंज, ठीक है। तो चलो आ जाओ कन्वर्ट करते हैं। ये देखो अदिति अदिति सेड सेड, क्योंकि सेड टू था तो टोल्ड किया, बट सेड के लिए कोई नियम बताया क्या? देखो तो चार्ट में सेड के लिए कोई नियम है क्या? सेड टू रहता तो टोल्ड होता, बट सेड है तो कोई चेंज नहीं करेंगे, सेड है तो कोई चेंज नहीं करेंगे। आई बात समझ में? तो सेड है तो सेड रख दिया, जैसे इधर का काम खत्म तुरंत मैंने दैट जोड़ दिया, तुरंत दैट लगा दो, ठीक है। अब देखो यहां पे आई है, आई यानी कि फर्स्ट पर्सन, आई यानी कि फर्स्ट पर्सन, बदलो किसके अनुसार? सब्जेक्ट के अनुसार। सब्जेक्ट में कौन है? अदिति। अदिति कौन है? लड़की है। लड़की के लिए, फीमेल के लिए सी, फीमेल के लिए शी, ठीक है, तो लगा दिया सी। अब देखो प्रेजेंट परफेक्ट चेंज होगा पास्ट परफेक्ट में, present perfect, present perfect past perfect, तो हैव प्लस भी थ्री किस पे कन्वर्ट होगा? हैड प्लस भी थ्री, तो लगाया हैड ऑलरेडी, ऑलरेडी, ऑलरेडी के लिए कोई नियम नहीं, ऑलरेडी तो ऑलरेडी रहेगा, जिसके लिए कोई नियम नहीं, कोई डिस्कशन नहीं, no change, no discussion no change. तो ऑलरेडी कुक्ड का भी थ्री है तो भी थ्री रह गया, तो कन्वर्ट देखो क्या हो गया, Aditi said that she had already cooked, that's it, change हो गया, कोई कठिन लग रहा है क्या? बिल्कुल आसान है, सिर्फ थोड़ी थोड़ी बातें ध्यान में रखनी है और रूल बस वही रहेगा, पर्सन बदलो, tense बदलो, दैट जोड़ो, पर्सन बदलो, tense बदलो, दैट जोड़ो, ठीक है। और ये चार्ट आपको ध्यान में रखना है, बदलाव इसी से होगा, यही तो मेन चीज है, है ना। और ये याद भी आपको हो गया होगा। देखो फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार, सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार, third person no change, present वाला पास्ट में चेंज हो जाता है, प्रेजेंट वाला पास्ट में, प्रेजेंट वाला पास्ट में, प्रेजेंट वाला पास्ट में। और ये जो दो है सिंपल पास्ट, इसमें परफेक्ट जोड़ दो, इसमें भी परफेक्ट जोड़ दो, बस खत्म। ये देखो सेड टू, मैक्सिमम क्वेश्चन में सेड टू मिलेगा, तो टोल्ड में कन्वर्ट हो गया। और ये चार्ट तो याद ही है ना, इसमें तो कुछ है ही नहीं, इसमें कुछ नहीं है। चलो नेक्स्ट देखो, next question is Sonu said to me, Sonu said to me I have been reading for an hour, I have been reading for an hour, ठीक है। अब देखो प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस का वाक्य लिया, प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस है ना, तो पहले हम लोगों का काम क्या है, पर्सन बदलो, tense बदलो, दैट जोड़ो। तो tense क्या है, प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस, ये तो अभी लिख दिया मैंने आपको, बट इसको समझो यहां से। Have been reading, have been plus V four, have been plus V four किसका है, प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस का है, है ना। तो ये किसमें कन्वर्ट होगा, प्रेजेंट वाले पास्ट में हो जाएंगे, पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में चेंज हो जाएंगे। क्लियर है। फर्स्ट पर्सन यहां पे देखो आई है, ये किसके अनुसार चेंज होगा, सोनू के अनुसार, सब्जेक्ट के अनुसार, ठीक है। Said to told, said to told, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। चलो कन्वर्ट करो, कन्वर्ट देखो सोनू, सोनू रह गया, सेड टू टोल्ड बन गया, सेड टू टोल्ड बन गया, मी, मी रह गया, कोई कोई टेंशन नहीं, कोई टेंशन नहीं। जैसे ही इधर का काम खत्म होगा तुरंत हम लोग क्या करेंगे, दैट जोड़ देंगे, जोड़ दिया दैट। अब देखो ये आई है फर्स्ट पर्सन, सोनू के अनुसार चेंज होगा। सोनू क्या है, एक नाम है, सोनू क्या है, एक नाम है, सोनू क्या है, मेल, उसके लिए क्या आ जाएगा, ही, ये देखो ही लग गया। Have been reading, तो हैड बीन रीडिंग हो जाएगा, पास्ट परफेक्ट में चेंज करेंगे तो पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस, तो हैड बीन रीडिंग हो गया। For an hour, for an hour, बस खत्म, कोई टेंशन ही नहीं, कोई टेंशन ही नहीं। फॉर एन आवर, कोई फॉर एन आवर के लिए कुछ बताया क्या आपको मैंने? कुछ नहीं बताया तो कोई चेंज नहीं। For an hour, for an hour exactly रह जाएगा। आई बात समझ में? चलो नेक्स्ट देखो, next is simple past, next is simple past. अब देखो सिंपल पास्ट के लिए क्या बताया था, ध्यान करो, सिंपल पास्ट में क्या करना है, परफेक्ट जोड़ देना है। क्या करना है, सिंपल पास्ट में सिंपल हटा के परफेक्ट जोड़ देना है, यही ना बताया था कन्वर्ट करने के लिए।
पास्ट परफेक्ट में चेंज करना है, ठीक, यही हो गया। सेड टू है, ध्यान दिया, सेड टू किसमें हो जाएगा, टोल्ड हो जाएगा। फर्स्ट पर्सन है, किसके अनुसार, सी के अनुसार, फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार, यानी कि सी के अनुसार, बस, ठीक है। अब ये देखो लास्ट वीक है, यहां पे एक चीज है ना, तो लास्ट वीक है, इसको भी लास्ट वीक एक नया टर्म आ गया, बस। अब देखो आ जाओ कन्वर्जन में, see see said to told में कन्वर्ट होगा, हो गया, अरे समझ में, रिया रिया, जैसे इधर का काम खत्म, जोड़ दिया मैंने दैट, ठीक है। अब आ जाओ फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार, तो ये क्या है, सी, तो सी लग दिया, कोई टेंशन नहीं, ये वाला सी यहां आ गया, कोई दिक्कत। अब देखो सिंपल पास्ट है, तो मैंने सिंपल पास्ट के लिए क्या बताया था, सिंपल पास्ट जो है वो किसमें चेंज होगा, सिंपल पास्ट आपका चेंज होगा, ये देखो सिंपल पास्ट पास्ट परफेक्ट में चेंज होगा, ठीक है। मैं आपको हर बार चार्ट में आपको ले जा रहा हूं ताकि बार बार आपको ध्यान आए, है ना। मैं आपको डायरेक्ट डायरेक्ट भी ऐसे बना सकता हूं कि ये भैया इसमें चेंज होगा, ये इसमें चेंज होगा, ये इसमें चेंज होगा, लेकिन मैं आपको बार बार इस टेबल के पास ले जा रहा हूं ताकि आप टेबल का इंपॉर्टेंस समझें, और ये टेबल आपको बाय हार्ट होना चाहिए तभी अब बनेगा ना, एग्जाम में आपको ये बाय हार्ट होना चाहिए, ठीक है। इसलिए मैं आपको बार बार टेबल में ले जा रहा हूं और टेबल में ले जाकर के दिखा रहा हूं एक एक चीज। सिंपल पास्ट पास्ट परफेक्ट में चेंज होगा, ठीक है। आ जाओ, ये देखो, ठीक है, तो यहां लगा दिया सी। अब देखो वेंट टू है यहां पे, तो वेंट है सिंपल पास्ट, तो पास्ट परफेक्ट में जब चेंज होगा तो क्या लग जाता है, हैड प्लस भी थ्री, है ना, तो हैड गॉन हो जाएगा। वेंट क्या है, गो का ही भी टू है, इसको भी थ्री में कन्वर्ट किया तो गॉन हो गया। कहां जा रहा है, टू जयपुर, टू जयपुर लिख दिया। अब देखो लास्ट वीक है, अब देखो क्या है लास्ट वीक, तो ये एक चार्ट मैंने आपको बताया था, ये देखो पांचवा चार्ट जो बताया था आपको लास्ट वीक, ये देखो लास्ट वीक किसमें चेंज होगा, द प्रीवियस वीक में, last week the previous week, last month होता द प्रीवियस मंथ करते, लास्ट नाइट होता द प्रीवियस नाइट करते, ठीक है। तो लास्ट वीक है तो किसमें कन्वर्ट करेंगे, द प्रीवियस वीक, ठीक है। आ रहा है समझ में। तो पांचवा और छठा टेबल का यूज थोड़ा कम है, पांचवा और छठे टेबल का यूज थोड़ा कम है, इसलिए उसको सिर्फ धीरे धीरे रट के माइंड में कहीं पे सेट कर देना है, ठीक है। और बाकी वन टू थ्री फोर टेबल जो बताया वो तो एकदम घोल के पी जाओ, वो हमेशा हर बार यूज होगा, ठीक है। आ रही है बात समझ में, क्लियर है क्या? चलो अब देखो next past continuous, past continuous का एग्जाम्पल देखो। He said to me I was waiting for you. काम क्या है, वही तीन काम करना है, पर्सन बदलना है, टेंस बदलना है और दैट जोड़ना है। पर्सन बदलो, टेंस बदलो, दैट जोड़ो, बस बात खत्म। तो पर्सन देखो, फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार वॉज वेटिंग लगा हुआ है, वॉज वेटिंग यानी कि पास्ट कॉन्टिन्यूअस, वॉज वेटिंग यानी कि पास्ट कॉन्टिन्यूअस, दैट जोड़ना है, बस बात खत्म। यहां पे एक चीज और देखो, यू लगा हुआ है, यू यानी कि सेकंड पर्सन, यू यानी कि सेकंड पर्सन। तो क्या बताया था, फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार, सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार, है ना। तो इसका चीज को देखेंगे और इसके चीज के हिसाब से बदलेंगे, इसके चीज को देखेंगे, इसके चीज के हिसाब से बदलेंगे। मतलब रिपोर्टिंग स्पीच जो है, reported speech जो है, reported speech को देखेंगे और रिपोर्टिंग स्पीच के अनुसार से उसको बदलेंगे। आईएनजी वाले को ईडी वाले के, समझ में आ रहा है चीज, ठीक है। तो इसके चीज को देखो, इसके चीज के हिसाब से बदलो। सेकेंड पर्सन यहां पे है, ये बदलेगा ऑब्जेक्ट के अनुसार। फर्स्ट पर्सन यहां है तो ये बदलेगा सब्जेक्ट के अनुसार, ठीक है। ये देखो सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार, क्लियर है। और tense बदलना है, और क्या बदलना है, tense बदलना है। पास्ट कॉन्टिन्यूअस है तो किसमें बदलेगा, पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में बदलेगा। पास्ट कॉन्टिन्यूअस है तो किसमें बदलेगा, पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस के अनुसार बदलेगा, ठीक है। तो चलो बदल डालते हैं। ये देखो ही है, ही लिख दो, कोई टेंशन नहीं, ही का ही। सेड टू किसमें बदलेगा, टोल्ड में। सेड टू टोल्ड में, टोल्ड लिख दिया। मी मी, जैसे इधर का काम खत्म दैट जोड़ दिया, जैसे इधर का काम खत्म दैट जोड़ दिया। अब देखो ये क्या है, फर्स्ट पर्सन, ये बदलेगा सब्जेक्ट के अनुसार, यानी कि ही, तो ही को ही लिख दिया, कोई टेंशन नहीं। वॉज वेटिंग पास्ट कॉन्टिन्यूअस है, इसको बदल रहे हैं पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में, तो क्या हो जाएगा, हैड बीन, क्या लग जाएगा, had been plus V four, ठीक है, had been plus V four, यहां पे हैड बीन हो जाएगा, है ना, क्योंकि past continuous past perfect continuous में चेंज हो रहा है ना यहाँ पे, तो ही आ गया, he had been waiting, he had been waiting for, second person है, ऑब्जेक्ट के अनुसार चेंज होगा, तो मी है ना यहाँ पे, तो ये देखो यही वाला मी यहां आ गया, सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार, ऑब्जेक्ट में मी था, मी डाल दिया। आई समझ में, he told me that he had been waiting for me. आ रही है बात समझ में? बस इसको तो मैथमेटिक्स के समझा समझो, ये इसके अनुसार, ये इसके अनुसार, नियम टू नियम, नियम टू नियम चेंज करना है, बस कुछ ध्यान में नहीं रखना है, बस आपको ये टेबल ध्यान में रखना है माय डियर फ्रेंड, ये टेबल याद कर लो, ठीक है। तो सेकंड पर्सन देखो अभी था ना, सेकंड पर्सन आ गया, हर वाक्य में नहीं मिल रहा था सेकंड पर्सन, लेकिन कहीं कहीं पे मिलता रहेगा बीच बीच में, है ना, आपको डराता रहेगा बीच बीच में, डराता रहेगा मतलब मिलता रहेगा, डराना मतलब डरने का नहीं है, ट्रिक लगाओ, नियम लगाओ, आंसर लेके आओ, ट्रिक लगाओ, नियम लगाओ, आंसर लेके आओ, तो आपको तो याद है ना। ये देखो सन वन टू थ्री, ठीक है। अब ये देखो पास्ट कॉन्टिन्यूअस था ना, तो पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में बदला। पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस क्या बोलता है, had been plus V four. Past perfect continuous क्या बोलता है, had been plus V four. अब आ रही है आपको tense की इंपॉर्टेंस। जब tense आपको रटाया जाता है, समझाया जाता है, भैया स्ट्रक्चर रट लो, वाक्य को समझ लो, तभी आप लोग Tense तो बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, क्या है इसमें, है ना। लेकिन ये आपको बाय हार्ट होना चाहिए, तभी आपका यहाँ पे क्वेश्चन बनेगा, ठीक है। चाहे एक्टिव पैसिव वॉइस की बात करो, चाहे direct indirect speech की बात करो, ठीक है। टेंसेस एकदम बाय हार्ट होना चाहिए, लिप में होना चाहिए, लिप में, ठीक है। आ रही है समझ में? Past continuous, past perfect continuous, नाम जो है, है ना, मैंने आपको tense के क्लास में बताया, नोमेनक्लेचर बहुत इंपॉर्टेंट है। नोमेनक्लेचर मतलब नाम पद्धति, आपको सबके नाम रटे होने चाहिए, नाम के अनुसार सबके स्ट्रक्चर रटे हुए होने चाहिए, ठीक है। तो अगर tense को रिवीजन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, जाकर के देख लेना, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखो, पास्ट परफेक्ट। पास्ट परफेक्ट का एक एग्जांपल हम लोग ले रहे हैं। She said to me I had completed my work. She said to me I had completed my work. अब देखो सेड टू है, टोल्ड में कन्वर्ट होगा, फर्स्ट पर्सन है, सब्जेक्ट के अनुसार चेंज होगा। Had completed, had plus V three था तो समझ में तो आ गया पास्ट परफेक्ट है। अब ध्यान करो कि पास्ट परफेक्ट के लिए कोई नियम बताया मैंने आपको क्या? जब किसी tense के लिए कोई नियम नहीं तो कोई चेंज भी नहीं। जब किसी tense के लिए कोई नियम नहीं तो कोई चेंज भी नहीं। नो नियम, नो डिस्कशन, नो चेंज, इसको ऐसे मान के चलो, ठीक है। तो I had completed था यहां पे, तो चूंकि tense हम लोग को tense का कोई नियम नहीं बताया तो कोई चेंज भी नहीं करेंगे, ठीक है। माई लगा हुआ है, इसको ध्यान में रखेंगे, माई जो है कैसे बदलेगा इसको हम लोग देखेंगे, ठीक है। चार्ट में मैं आपको समझाऊंगा ले जा करके, ठीक है। क्लियर आ गया? अब देखो कन्वर्ट करो, सी सी सेट टू किसमें बदलेगा? टोल्ड में। सेट टू मी, मी लिख दिया, ठीक है। जैसे इधर का काम खत्म, दैट जोड़ दिया, शी टोल्ड मी दैट, ठीक है। अब देखो फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार सी है तो यहां पे सी लिख दिया। अब चूंकि tense के लिए कोई नियम बताया आपको, ये देखो पास्ट परफेक्ट के लिए कोई नियम है यहाँ पे डायरेक्ट टू इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करने के लिए पास्ट परफेक्ट के लिए कोई नियम दिख रहा है आपको, कहीं पे लिखा हुआ दिख रहा है पास्ट परफेक्ट? तो कोई नियम ही नहीं है तो कोई चेंज भी नहीं होगा, कोई नियम नहीं तो कोई चेंज नहीं। तो हैड कंप्लीटेड था यहां पे, एज इट इज लिख दो हैड कंप्लीटेड, ठीक है। अब देखो my work है, अब यहां पे देखो ये समझो चीज को, आई था यहां पे तो इसके लिए लग गया माई। अब सी लिखेंगे यहां पे तो सी के लिए क्या आ जाएगा? सी के लिए हर आ जाएगा, ठीक है। आई के लिए ये वाला पॉजिटिव वाला माई है ना, आई के लिए माई था तो सी के लिए कौन है? हर है। आ रही है बात समझ में? तो इसीलिए यहां पे my work के लिए क्या लिख दिया? Her work. क्लियर है क्या? चलो आ रही है समझ में, कोई दिक्कत नहीं। नेक्स्ट देखो पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस, हर tense का हर स्ट्रक्चर का हम लोग आपको एक एक एग्जांपल में आपको बताऊंगा और हर एग्जांपल को हम लोग डिस्कस करेंगे, अच्छे से डिस्कस करेंगे, इसलिए और बहुत सारा प्रैक्टिस होगा, टेंशन मत लो।
ठीक है, ये देखो, she said, उसने कहा, I had been playing ludo for two hours. ठीक है, पर्सन बदलो, नियम वही, पर्सन बदलो, tense बदलो, दैट जोड़ो, पर्सन बदलो, tense बदलो, दैट जोड़ो। पर्सन को देखो यहाँ पे कौन है, फर्स्ट पर्सन, सब्जेक्ट के अनुसार had been plus V four, had been plus V four यानी कि past perfect continuous. Past perfect continuous के लिए कुछ बताया है, नहीं बताया तो कोई चेंज भी नहीं होगा। लूडो फॉर टू आवर्स, ठीक है, फॉर टू इस सब के लिए कोई नियम नहीं बताया तो कोई चेंज भी नहीं होगा। इजी, बिल्कुल इजी। ये देखो, सी सी सेड, सेड के लिए कोई नियम नहीं बताया तो कुछ भी नहीं होगा। सेड टू के लिए बताया, सेड टू टोल्ड में कन्वर्ट होता है। सेड जो है कुछ नहीं बताया तो कोई चेंज नहीं होगा। जैसे इधर का काम खत्म, दैट जोड़ दो। फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार यहां पे कौन है, सी है तो सी लिख दिया। टेंसेस पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस है, कोई नियम नहीं बताया तो कोई चेंज नहीं होगा। तो had been playing, had been playing as it is आ जाएगा। Ludo for two hour, ludo for two hour, बस हो गया कन्वर्ट, कोई टेंशन ही नहीं। ठीक है, she said that she had been playing ludo for two hours, direct speech indirect speech में कन्वर्ट हो गया, कोई टेंशन है, कोई टेंशन नहीं है। ये ना हम लोग एक बन गया डर, डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में बदलो, बहुत सारा नियम याद करो, कभी ये हो जाता है कभी वो हो जाता है, कुछ नहीं होता है, है ना। बस बेसिक आपको एक छोटा सा टेबल याद रखना है ये वाला, और उसके बाद ये कोई भी स्पीच आसानी से आप चेंज कर सकते हो, direct speech को आसानी से इनडायरेक्ट में कन्वर्ट कर पाओगे, इसलिए टेंशन नहीं लेना। सिंपल फ्यूचर, ठीक है, आठ प्रकार का tense हम लोग प्रेजेंट का पूरा देख लिया, पास्ट का पूरा देख लिया, अब फ्यूचर का हम लोग पूरा देखेंगे। ठीक है, सिंपल फ्यूचर का देखो, Ravi said to Mala I will write a letter. Ravi ने माला से कहा मैं एक पत्र लिखूंगा। ठीक है, ध्यान से देखो, पहले इसमें क्या है, वही नियम सेम, कोई भी tense रहे टेंशन नहीं लेना। Tense बदलो, पर्सन बदलो, दैट जोड़ो, tense बदलो, पर्सन बदलो, दैट जोड़ो। ठीक है, अब देखो फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार, यानी सब्जेक्ट कौन है, रवि। रवि क्या है, एक नाम है, मेल है, है ना। Will write a letter, tense देख लिया, सिंपल फ्यूचर है। ठीक है, लेकिन यहां पे देख लिया सेड टू टोल्ड में बदल जाएगा। अब देखो विल है, अब देखो क्या है, विल है। आपको मैंने एक छठा टेबल बताया था, है ना, एक छठा टेबल बताया था कि विल जो है वो वुड में चेंज होता है। Tense नहीं बदल रहा है, सिर्फ विल बदलेगा, tense नहीं बदलेगा, सिर्फ और सिर्फ विल बदलेगा, यानी कि ये जो हमारा हेल्पिंग वर्ब है सिर्फ ये कन्वर्ट होगा। ठीक है, आ जाओ, will would में कन्वर्ट होगा। अब देख लो, Ravi Ravi said to told में बदल गया, माला माला, जैसे इधर का काम खत्म दैट जोड़ दिया। ठीक है, फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार रवि क्या है, लड़का है, मेल है, तो मेल के लिए हम लोग क्या लगाते हैं, मेल के लिए हम लोग लगाते हैं मेल के लिए याद करो क्या लगाते हैं, मेल के बगल में क्या लिखा था, ही, है ना, तो ही लगा दिया ना, कोई टेंशन नहीं। और विल कन्वर्ट हो गया किसमें, वुड में, और tense तो बदलना ही नहीं है ना, tense नहीं बदलना इसलिए सब कुछ नहीं बदलेगा। Write write, a letter a letter, बस खत्म। Ravi told Mala that he would write a letter, Ravi told Mala that he would write a letter, कोई दिक्कत नहीं। चलो नेक्स्ट देखो, फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस। फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस देखो, फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस के लिए कोई रूल नहीं बताया आपको, तो tense में कोई बदलाव नहीं होगा, बट ये तो बदलेगा ना। विल के लिए आपको बताया था नियम, एक चार्ट बताया, छठा टेबल, ठीक है। तो चलो ध्यान से देखो, Pinku said to Raj, Pinku said to Raj, Geeta will be waiting for you. Pinku ने राज से कहा कि गीता जो है तुम्हारा इंतजार कर रही होगी, Geeta will be waiting for you, ठीक है। ये देखो सेड टू बदलेगा टोल्ड में, कोई चिंता नहीं। ये देखो यहाँ पे क्या है, पर्सन देखो इसका, इसका हम लोग क्या करते हैं, पर्सन चेक करते हैं ना, हर बार क्या करते थे। ये क्या है, गीता क्या नाम है, नाम क्या होता है, थर्ड पर्सन होता है, तो third person no change, third person no change, बाकी tense तो बदलना नहीं है, तो पर्सन बदलो, tense बदलो, पर्सन बदलो, tense बदलो, दैट जोड़ो, तो थर्ड पर्सन है ना, तो नो चेंज हो जाएगा, ठीक है। अब देखो tense तो बदलना नहीं है क्योंकि फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस के लिए कोई रूल नहीं, लेकिन सिर्फ विल बदलेगा, will be है ना, ये बदलेगा, तो चलो बदल डालते हैं। ये देखो will be जो है क्या हो जाएगा भाई साहब, वुड बी हो जाएगा, will be would be हो जाएगा, ठीक है। आ जाओ, अब ये देखो Pinku Pinku, said to told, Raj Raj, कोई दिक्कत नहीं, जैसे इधर का काम खत्म हुआ मैंने दैट जोड़ दिया। थर्ड पर्सन है गीता, थर्ड पर्सन है गीता, ये देखो थर्ड पर्सन गीता नाम होता है कोई भी, है ना, तो no change, third person no change, तो, तो गीता का एज इट इज गीता रह गया। Will be अभी दिखाया कि will be जो है वो वुड बी में चेंज हो जाता है, तो वुड बी कर दिया। Tense तो बदलना नहीं है, तो वेटिंग का वेटिंग फॉर। अब यहां पे देखो फॉर यू, ये क्या है, सेकेंड पर्सन है, ये क्या है, सेकेंड पर्सन। किसके अनुसार चेंज होगा सेकेंड पर्सन, ऑब्जेक्ट के अनुसार। ऑब्जेक्ट कौन है, राज। राज का ऑब्जेक्ट क्या हो जाएगा, राज का ऑब्जेक्ट हो जाएगा हिम। ये देखो चार्ट, ये देखो चार्ट, राज है तो राज क्या है, मेल है, उसका ऑब्जेक्ट क्या होगा, हिम। राज का ऑब्जेक्ट हिम। क्लियर है क्या, आ रही है बात समझ में? तो Pinku told Raj that Geeta would be waiting for him. थोड़ा थोड़ा चेंज कर रहा हूं, ठीक है, मैं छोटे छोटे नियम फिर छोटे छोटे प्रश्न में मैं आपको बदलाव करते जा रहा हूं ताकि आपकी प्रैक्टिस जो है पूरी हो, है ना। ये नहीं कि सिर्फ एक ही टाइप का पैटर्न लिया और एक ही टाइप का ये देखते रहे, है ना। अभी हम लोग हर tense का एग्जाम्पल ले रहे हैं और छोटा छोटा बदलाव हर जगह करते जा रहे हैं और लेवल थोड़ा थोड़ा बढ़ाते जा रहे हैं ताकि आपको समझ में आए पूरा, ठीक है। देखो यहाँ पे फॉर यू था तो ये सेकंड पर्सन था ना, तो सेकंड पर्सन किसके अनुसार से चेंज होगा, ऑब्जेक्ट के अनुसार। इधर का पर्सन देखो, इधर का सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट देखो तो सेकंड पर्सन था, ये ऑब्जेक्ट देखो राज है, राज यानी कि मेल, मेल यानी कि पुरुष, तो उसका क्या हो जाएगा, यहाँ पे अभी दिखाया ना आपको, मेल जो है वो अगर ऑब्जेक्ट के जगह पे जाएगा तो हिम बन के जाएगा, तो यहाँ पे फॉर हिम हो गया, फॉर you नहीं होगा, फॉर you convert होकर के फॉर हिम हो गया। आ रही बात समझ में? तो देखो Pinku told Raj that Geeta would be waiting for him. आ रही बात समझ में? क्लियर है क्या? चलो नेक्स्ट देखो, फ्यूचर परफेक्ट, फ्यूचर परफेक्ट है ना, Salu said to Ravi, Salu said to Ravi, Salu ने रवि से कहा I will have completed my work, मैं अपना काम कर चुकी होंगी, I will have completed my work, ठीक है। तो वही काम वही है, पर्सन बदलो, tense बदलो, दैट जोड़ो, पर्सन बदलो, tense बदलो, दैट जोड़ो। पर्सन कौन है? फर्स्ट पर्सन, किसके अनुसार चेंज होगा? सब्जेक्ट के अनुसार। सब्जेक्ट कौन है यहाँ पे? शालू, ठीक है, क्लियर है, आ रही बात समझ में? अब देखो will have completed, will have plus V three यानी कि फ्यूचर परफेक्ट। फ्यूचर परफेक्ट के लिए कोई नियम बताया तो कोई चेंज नहीं होगा। My work है, अब देखना होगा कि my work किसमें चेंज होगा, है ना, वहां बनाएंगे हम लोग, है ना, माई को ध्यान में रखना। चलो अब कन्वर्ट करते हैं, आ जाओ, ठीक है। और एक चीज यहां पे ध्यान रखो, क्या, ये देखो will have है तो ये किसमें कन्वर्ट होगा, will have, will have would have में कन्वर्ट होगा। ये देखो ढूंढो कहां पे will have, तो वुड have में कन्वर्ट हो जाएगा। क्लियर है? ठीक है, मैं आपको बार बार चार्ट लेके जा रहा हूं ताकि चार्ट का इंपॉर्टेंस समझ में आए, टेबल का इंपॉर्टेंस समझ में आए और इसको आपको याद होता चले, है ना। इसको डायरेक्ट डायरेक्ट ऐसे बिना चार्ट में ऐसे अगर बनाऊंगा तो तुरंत तुरंत बन जाएगा, बट आपको हर बार मैं एक बार चार्ट के टेबल के और ले जा रहा हूं ताकि दिखा रहा हूं कि देखो भैया ये चीज ऐसे चेंज हो रहा है, है ना, सब कुछ नियम के अनुसार चेंज हो रहा है, कुछ भी अपने आप नहीं हो रहा है, ठीक है। तो will have would have में चेंज हो जाएगा। आ रही है बात समझ में? देखो Salu Salu, said to told, Ravi Ravi, जैसे जरा काम खत्म हुआ जोड़ दिया मैंने that. Clear है क्या? अब देखो ये क्या है, फर्स्ट पर्सन है, सब्जेक्ट के अनुसार ये सालू है, है ना, तो सालू क्या है, फीमेल है, लड़की है, उसके लिए क्या आ जाता है, सी, ठीक है। अब देखो will have would have हो गया, मतलब विल को वुड में कन्वर्ट करना है, विल को वुड में कन्वर्ट करना है, ठीक है। Have have, चूंकि tense तो बदलना नहीं है, tense बदलना होता तो टेंशन लेते हैं हम लोग। कंप्लीटेड कंप्लीटेड, ठीक है। अब देखो माई है, यहां पे जब आई था तो यहां पे माई था, अगर हम लोग यहां पे सी ऐड कर रहे हैं तो सी के साथ क्या आ जाएगा, सी के साथ टेबल देखो, सी के साथ क्या आ जाएगा, अगर आई था तो माई था, और अगर सी है तो क्या आ जाएगा, हर, सी है तो क्या आ जाएगा, हर। ये देखो माई यहां पे अब क्या हो गया, कन्वर्ट होकर के हर वर्क हो गया। आ रही है बात समझ में, क्लियर है, कोई दिक्कत? चलो नेक्स्ट देखते हैं, है ना। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे सबसे लास्ट वाला sentence that is future perfect continuous, मतलब tense का हम लोगों ने सारा ग्यारह पार्ट पूरा देख लिया कि कौन सा tense किस तरीके से चेंज हो रहा है, क्या चेंज हो रहा है, कितना बदल रहा है, है ना। ये देखो, Nishu said to me, Nishu ने मुझसे कहा, I will have been reading, I will have been reading, ठीक है। निशु ने मुझसे कहा I will have been reading. अब देखो वही नियम, वही सेम टू सेम, पर्सन बदलो tense बदलो दैट जोड़ो, पर्सन बदलो tense बदलो दैट जोड़ो, that's it, ठीक है। अब देखो फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार, ठीक है, will have been reading, future perfect continuous का tense है ये। फ्यूचर कोई इसके इस tense के बारे में कोई जिक्र किया, पर अगर tense के बारे में कोई किसी के बारे में कोई डिस्कशन नहीं है तो उसमें कोई बदलाव भी नहीं होगा। तो tense में हम लोगों को कोई छेड़छाड़ नहीं करना है। ये देखो सिर्फ इसमें बदलाव होगा, will have been, तो विल किसमें बदलेगा, वुड में बदलेगा, तो वुड have been हो जाएगा, है ना। बार बार चार्ट को भी देखने की जरूरत नहीं। अब ये देखो फिर भी चार्ट देख लो एक बार, है ना। Will have been, would have been, मतलब बेसिकली देखो have been have been तो वही रह गया ना। बेसिकली क्या हो रहा है, इसको पूरे चार्ट को याद रखने का ट्रिक देखो, सिर्फ आपको सेल है तो शुड में हो जाएगा, विल है तो वुड में हो जाएगा, बस इतना ही याद रखो, दो ही चीज इस पूरे चार्ट में आपको दो ही चीज याद रखना है। और ये सब तो बस ऐसे समझो, अब सेल बी है तो जाहिर सी बात है सेल किसमें चेंज हो रहा है, शुड, और बी तो बी रह गया, तो याद करने का कोई टेंशन ही नहीं है इसमें आपको। सेल शुड विल वुड, बस ये जो समझो कि ये चार्ट में इतना जो है आपको नहीं रटना है, बस इतना ही रटना है आपको, सेल शुड विल वुड, बस काम खत्म, ठीक है। चलो देखो निशु, निशु, निशु रह गया, सेड टू किसमें बदलेगा, टोल्ड, टोल्ड लिख दिया, मी, मी रह गया, जैसे इधर का काम खत्म जोड़ दिया मैंने दैट, ठीक है। फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार, फर्स्ट पर्सन ये फर्स्ट आई है, ये कौन है, लड़की है, सी, तो लड़की है तो इसके लिए क्या आ जाएगा, शी आ गया, सी, ठीक है। अब देखो will have been reading, tense में कोई बदलाव नहीं, tense में कोई बदलाव नहीं, लेकिन विल तो बदलेगा, विल के बदले में क्या लिख दिया, वुड, ठीक है। Have been reading, have been reading, कोई चेंज नहीं करो, have been reading, बस काम खत्म, कंप्लीट, ठीक है। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। तो इस तरीके से आपने देखा कि पूरा tense कन्वर्ट हो गया, ठीक है, आ गया समझ में। तो कोई टेंशन नहीं है आपको Direct से indirect speech में बदलने के लिए। आपको अपना सन वाला जो फॉर्मूला मैंने आपको बताया वो याद रखना है, फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार, सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार, थर्ड पर्सन नो चेंज। और प्रोनाउन वाला बताया कि आपको आई जो है वो मी माई में बदलेगा, यू जो है यू और योर हो जाएगा, ही जो है वो क्या हो जाएगा, ही का हिम हो जाएगा और उसका हिज हो जाएगा, है ना। तो वो जो टेबल बताया प्रोनाउन का टेबल याद कर लो, ठीक है, इधर सारा टेबल याद कर लो और टेंसेस पूरा देख लो, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस, पास्ट कॉन्टिन्यूअस, है ना। तो कुछ है नहीं, वो मेन चार्ट याद कर लो, बस छोटे छोटे टेबल्स बता दिया, वो टेबल रट लो। ये सभी टेबल मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल जो हमारा Sanjeev Kijani का मेरा जो चैनल है उसमें डाल दूंगा, तो इसलिए पीडीएफ का टेंशन मत लो, पूरा पीडीएफ मैं आपको दे दूंगा, पूरा पीडीएफ अपना डाउनलोड कर लेना, ठीक है, फ्री में, कोई कोई चार्जेस नहीं, ठीक है। आ रही है बात समझ में? तो यहाँ पे आपका जो चीज सही है, और इसमें भी आपको बताया कि इसमें याद करने का टेंशन नहीं, सेल शुड will would, बस काम खत्म, है ना, टाटा बाय बाय, क्लियर, ठीक है। तो direct indirect speech, अब मैं आपसे उम्मीद करता हूं कि अब आप इसे डरेंगे नहीं और चुटकी में आप इसको कन्वर्ट करेंगे, ठीक है।